हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ आप अपनी Facebook प्रोफाइल पिक्चर पर किसी भी साइज की फ़ोटो को कैसे अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर हमको Facebook प्रोफाइल पर एक फ़ोटो सेट करना है तो उसमें क्या होता है दोस्तों, Facebook पर एक साइज होता है और उसी साइज पर हमको प्रोफाइल पिक्चर सेट करना होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऐसे हमारे पास बहुत सारा फ़ोटो होता है, जो फोटो अगर क्रॉप हो जाए तो उस फोटो का कोई मतलब ही नहीं रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि किसी भी साइज का फोटो को आप बिना क्रॉप करके Facebook प्रोफाइल पिक्चर पर कैसे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी किसी भी साइज का फोटो को अपनी Facebook प्रोफाइल पिक्चर पर सेट करना है तो मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो जैसे कि दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैं अपनी Facebook को ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैं थ्री लाइन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं अपनी Facebook प्रोफाइल पर जाता हूँ और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि एक फ़ोटो सेट करके कि ये फ़ोटो जो है सेट हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपनी Facebook प्रोफाइल पिक्चर पर ये फ़ोटो को सेट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर दिया और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रही है यहाँ पर ये जो फ़ोटो है ये पूरी फ़ोटो नहीं आ रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर हमको क्रॉप करना पड़ता है और Facebook पर अगर आप प्रोफाइल पिक्चर सेट करें तो इसी तरह आपको क्रॉप करके उसको सेट करना होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रही है यहाँ पर इस फोटो का अगर नीचे का पार्ट आए तो यहाँ पर ऊपर का पार्ट नहीं आ रहा है, अगर ऊपर का पार्ट आ जाए तो यहाँ पर नीचे का पार्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस फोटो को मुझे क्रॉप नहीं करना है, फुल प्रोफाइल पिक्चर पर सेट करना है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ से बैक कर लेना है और आपको जाना है उस फोटो पर, ठीक है। अब यहाँ पर आप अपनी गैलरी ओपन करेंगे और आप जाएंगे उस फोटो पर। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा एक शेयर का बटन, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेरा जो फ़ोन है ये वीवो का है, इसलिए यहाँ पर ये शेयर आ रहा है। लेकिन अगर आपका कोई दूसरा ब्रांड का फ़ोन होगा तो यहाँ पर आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर भी शेयर का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पर चेक कीजिए, यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको शेयर पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको Facebook को सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स पर टिक। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ओनली मी पर टिक लगाना है, ठीक है। फिर यहाँ पर आप बैक करेंगे और यहाँ से आपको इस फोटो को पोस्ट कर देना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने इस फोटो को पोस्ट कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जो पोस्ट है ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। फिर यहाँ से आपको बैक करना है और आपको जाना है अपनी प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों आपको एक ऐप को सर्च करना होगा जिस ऐप का नाम है ओपेरा मिनी, ठीक है। तो जैसे आप ओपेरा मिनी लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये ओपेरा मिनी ऐप आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेरे फ़ोन पर पहले से ही ओपेरा मिनी इंस्टॉल है तो यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ और यहाँ से मैं अपनी ओपेरा मिनी ऐप को ओपन करता हूँ, ठीक है। तो जैसे आप अपनी ओपेरा मिनी ऐप को ओपन करेंगे तो ओपेरा मिनी ऐप के अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा Facebook, आपको यहाँ पर Facebook को सिलेक्ट कर लेना है।
फिर यहाँ पर आपका जो भी Facebook यूज़र आईडी पासवर्ड है उसी यूज़र आईडी पासवर्ड को डालकर आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने यूज़र आईडी पासवर्ड को डालकर यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो जैसे आप इस पर लॉगिन हो जाएंगे उसके बाद में यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर अपना नाम देखने को मिलेगा तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने जो फोटो पोस्ट किया था यहाँ पर ये आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फोटो को मैंने ओनली मी करके रखा था, यानी कि इसको प्राइवेट करके रख दिया था। यहाँ पर ये फोटो जो है लॉक है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इस फोटो के ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा मेक प्रोफाइल पिक्चर, ठीक है। तो आपको मेक प्रोफाइल पिक्चर के ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इसी तरह का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर नेवर पर टिक लगाना है और यहाँ पर आपको कंफर्म पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरा जो प्रोफाइल पिक्चर है ये सेट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको व्यू करके आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर ये कोई क्रॉप हुआ है या नहीं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रही है यहाँ पर मेरा जो भी साइज का फोटो था उसी साइज का यहाँ पर ये प्रोफाइल पिक्चर पर सेट हुआ है, यहाँ पर कोई भी क्रॉप नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफाइल पिक्चर, ठीक है, यानी कि मेरा जो Facebook प्रोफाइल पिक्चर है यहाँ पर ये सेट हो चुका है। तो उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर बैक करना है और यहाँ पर आपको फिर से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपने जो भी फोटो को यहाँ पर लॉक करके रखा था इस फोटो को आपको यहाँ से डिलीट कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिलीट पोस्ट, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो भी पोस्ट किया था उसको यहाँ से डिलीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो पोस्ट किया था ये डिलीट हो चुका है और यहाँ पर मेरा जो प्रोफाइल पिक्चर है ये सेट हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से किसी भी साइज की फ़ोटो को अपनी फेसबुक प्रोफाइल पिक्चर पर सेट कर सकती है, उस पर कोई भी क्रॉप करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।